हेलो गैस कैसे हैं आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गैस कि IQZ7 Pro फोन में आप लोग वाइफाई कैसे कनेक्ट कर सकते हो अगर आपके पास एक IQZ7 Pro फोन है और इस फोन में आपको वाइफाई कनेक्ट करना है अगर आपके घर में वाइफाई लगा हुआ है तो कैसे आप लोग उस वाइफाई के साथ अपना फोन कनेक्ट कर सकते हो यागर आपके पास एक दूसरा phone है जिससे आप लोग यहाँ पर जो अपने phone में net को use कर सकते हो आपने दूसरे phone से net को share कर सकते हो तो कैसे आप लोग जो है उस phone के साथ Wi-Fi connect कर सकते हो तो आज के वीडियो में मैं ही बताँगा गा इस आप लोगों को इसलिए वीडियो को लास तक देखिए और अगर वीडियो पसानाए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए तो चलिए गईस वीडियो को स्टार्ट करते हैं Wi-Fi connect करने के लिए आपको सबसे पहले जाना है अपने इस phone के settings में Settings में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक option मिलेगा network and internet का तो इस network and internet पे click करना है click करने के बाद Wi-Fi का option मिलेगा Wi-Fi पे click करेंगे click करने के बाद यहाँ पर जो Wi-Fi है इसको on कर देंगे on करती यहाँ पर searching दिखाएगा मतलब search हो रहा है यहाँ पर आपका जो hot spot है जो भी दूसरा phone है उसका नाम यहाँ पर आएगा यापका जो घर पे Wi-Fi लगा हुआएगा उस Wi-Fi का नाम यहाँ पर आएगा तो आपको उस नाम को जो यहाँ पर से ठून लेना है तो यहाँ पर देख सकते मेरे पास एक दूसरा phone है तो इसका नाम यहाँ पर आ चुका है तो इस पे हम click कर देंगे click करती अगर passport है passport डालना होगा अगर passport नहीं है तो click करती connect हो जाएगा अगर passport है तो passport को डालेंगे और connect का option हैगा connect पे click कर देंगे Click करती आपका phone जो है WiFi के साथ connect हो जाएगा जैसी कि मेरा phone देख सकते हैं यापर connecting show हो रहा है और यापर देख सकते theft connect हो चुक़ा भी इस phone में आप लोग जो है WiFi से जो है अप लोग internet को use कर पाएंगे तो कुछ is तरीके से आप लोग IQJ7 Pro phone में आप लोग WiFi इस आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसान आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए मिलते कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई